नमस्कार, मेरा नाम रविकांत चौरसिया है और आप देख रहे हैं BOLTA KHAGARIA। इस वक्त की बड़ी खबर है, अयोध्या में विवादित जमीन वाले मामले पर जो है सुप्रीम कोर्ट का आज फैसला आ गया है। जी हाँ, है खगड़िया में भी जो है जिला प्रशासन जो है पूरी तरह से मुस्तैद है। सोशल मीडिया पर भी जो है पैनी नज़र रखी गई है। व्हाट्सएप, फेसबुक से लेकर ट्विटर से लेकर हर जगह पर जो है प्रशासन की नज़र है। कोई भी ऐसा आपत्तिजनक पोस्ट नहीं करे जिससे आपको परेशानी का सबब बनना पड़े। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है और क्या कुछ फैसले आए हैं आप देखेंगे इस पूरी रिपोर्ट में। इस वीडियो को आप पूरे अंत तक देखें। लेकिन BOLTA KHAGARIA आप सबों से अपील करती है, कोई भी ग्रुप में या व्हाट्सएप, फेसबुक या सोशल मीडिया में कहीं भी या भड़काऊ बात नहीं कहें जिससे अमन और शांति में जो है सौहार्द में जो है कहीं लोगों को परेशानी का सामना कर। फिलहाल देखिए पूरी रिपोर्ट कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आया है। देखिए पूरी इस वीडियो को अंत तक।
सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या मामले में ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए विवादित ढांचे की जमीन हिंदुओं को सौंपने का आदेश दिया और केंद्र सरकार से तीन महीने के भीतर मंदिर के लिए ट्रस्ट गठित करने को कहा। सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश भी दिया कि मस्जिद के लिए केंद्र या राज्य अयोध्या में ही सूटेबल और परमानेंट जगह दे। कोर्ट ने यह भी कहा कि उन्नीस में बाबरी मस्जिद को ढाना और उन्नीस सौ उनचास में मूर्तियां रखना गैर कानूनी था। सुप्रीम कोर्ट द्वारा रामलला विराजमान को मालिकाना हक दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने माना देवता एक कानूनी व्यक्ति है। सुप्रीम कोर्ट पांच जजों की सहमति से फैसला ने कहा 2.77 एकड़ जमीन हिंदुओं के पक्ष में। केंद्र सरकार तीन महीने के भीतर मंदिर के लिए ट्रस्ट बनाएगी। ट्रस्ट में निर्मोही अखाड़ा का प्रतिनिधि भी रहेगा। CJI रंजन गोगोई ने कहा फिलहाल अधिकृत जगह का कब्जा रिसीवर के पास रहेगा। सुन्नी वक्फ बोर्ड को पाँच एकड़ जमीन मिलेगी। कोर्ट ने शुरू में ही शिया बोर्ड और निर्मोही अखाड़ा की याचिका खारिज कर दी। यह फैसला सभी जजों की सहमति से हुआ। सुप्रीम कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई ने कहा पुरातत्व विभाग ने मंदिर होने के सबूत पेश किए हैं। सैकड़ों पन्नों का जजमेंट पढ़ते हुए पीठ ने कहा हिंदू अयोध्या को राम जन्म स्थल मानते हैं। और रंजन गोगोई ने कहा कि कोर्ट के लिए थियोलॉजी धर्मशास्त्र में जाना उचित नहीं है, लेकिन पुरातत्व विभाग यह भी नहीं बता पाया कि मंदिर गिराकर मस्जिद बनाई गई थी। तो आज सुप्रीम कोर्ट का ये सारे मामले का आज फैसला आ गया। और अगर हमारी खबर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर ले, ताकि हर छोटी बड़ी अपडेट आप तक जरूर पहुंचता रहे। धन्यवाद।